एलपीएस बोसाट द्वारा आयोजित Rotary Club of Rohtak PB Jain skill development centre व नगर निगम रोहतक के तत्वाधान में पर्यावरण को बचाने के लिए चलाई जा रही मुहिम के तहत पहले दिन माता दरवाजा स्थित जैन पब्लिक स्कूल के प्रांगण में साधु संतों की छत्र छाया में वातावरण को स्वच्छ बनाने के लिए पौधारोपण की मुहिम के तहत आठ सौ निन्यानवे पौधे लगाकर प्रांगण को हरा भरा किया गया। पौधारोपण की मुहिम का शुभारंभ किया गया, जिससे स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे व स्टाफ स्वच्छ हवा ले सकेंगे। प्रशासन द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करते हुए पहले सभी औजारों को सैनिटाइज किया और सभी ने अपने हाथों को सैनिटाइज किया। मीडिया प्रभारी राजीव जैन ने बताया कि इस अवसर पर सानिध्य महामंडलेश्वर बाबा कपिलपुरी जी महाराज व बाबा कमलपुरी जी महाराज मुख्य अतिथि समाज सेवी उद्योगपति राजीव जैन, रोटरी क्लब के प्रधान रोटेरियन राजेश कपूर, सचिव रोटेरियन विजय तनेजा, सिद्धार्थ जैन व सभी सदस्यों व स्कूल के स्टाफ ने निन्यानवे पौधे 12 फुट के अशोक फाइकस व 40 पौधे 5 फुट के फाइकस ब्लैक और 800 पौधे एनर्जी हेज लगाए। ये पौधा लगाने का कार्य तीन दिन में पूरा होगा। पौधों की देखरेख की ज़िम्मेदारी प्रिंसिपल स्कूल के स्टाफ व स्कूल के विद्यार्थियों ने ली और पौधों की प्रतिदिन देखरेख कर बड़ा करके सेल्फी लेकर फेसबुक, व्हाट्सएप पर शेयर करेंगे, जिससे लोगों में पौधे लगाने के प्रति जागरूकता आए। बाबा कपिलपुरी जी महाराज ने अपने संबोधन में कहा कि जिस प्रकार स्वच्छता में रोहतक शहर दूसरे नंबर पर है, इसी प्रकार हम सभी को पौधारोपण करके रोहतक शहर को ऑक्सीजन हब बनाना है। जिस प्रकार हम बिना पानी के नहीं रह सकते, हम पानी पीने के लिए बिस्लेरी की बोतल खरीदने के लिए बाजार तक जाते हैं, उसी प्रकार पौधों को भी प्यास लगती है। आसपास लगे पौधों को भी पानी देना हमारा कर्तव्य बन जाता है और हमारे को नियम से प्रतिदिन पानी देना चाहिए ताकि पौधे फल फूल सकें और बड़े होकर हमारे आने वाली पीढ़ी इसका लाभ उठा सके। समाज सेवी उद्योगपति राजेश जैन ने कहा, हमें ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाने चाहिए, इससे एक तो वातावरण स्वच्छ होगा और हम ताजी हवा में सांस ले सकेंगे और इसका दूसरा फायदा बिजली की खपत में भी कमी आएगी, क्योंकि पेड़ होंगे तो लोग उसकी छाया में बैठेंगे और ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ेगी। हमारे द्वारा लगाए गए पौधों से अगली पीढ़ी को फायदा होगा। राजेश कपूर ने कहा, आज जो मौसम में परिवर्तन आ रहा है वो पेड़ों के कटने के कारण ही हो रहा है। अगर पेड़ होते तो इतनी बर्बादी बाढ़ आदि के कारण हो रही है वो नहीं होती, इसलिए हमें ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाने चाहिए जिससे वातावरण स्वच्छ होगा। इस अवसर पर राजनीतिक सलाहकार राजीव जैन, सुनील जैन, ऋषभ जैन, अमित नागपाल, राजीव बेरीवाल, दीपक जिंदल, अनिल बंसल, नरेश जैन, अशोक जैन, सनी निझाबन, पवन मिश्रा, शीतल, स्कूल का स्टाफ, प्रिंसिपल व विद्यार्थी आदि मौजूद रहे।
रोचक खबरों के लिए यूँ ही जुड़े रहे हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर।